Welcome to recipe of the week. आज हम घर पे बनाएँगे मार्केट जैसी मसाला सिंग, जो हम दाबेली में या फिर कोई भी चाट में हम यूज़ कर सकते हैं। ये बनाना बहुत ही आसान है और घर पे ही ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो देखते हैं इसमें लगने वाली सामग्री और बनाने की विधि। तो ये मैंने 200 ग्राम सींग ली है, जो मार्केट में इजीली मिल जाती है और ये नमक वाली आती है और ये भुनी हुई है। तो मैंने 200 ग्राम ली है, इसका मैंने छिलका निकाल के फिर इसे अच्छे से साफ करके इस तरह से एक में से दो टुकड़े कर दिए हैं। अगर आप चाहो तो मूंगफली भी ले सकते हो और मूंगफली के दाने को अच्छे से भून के इसका छिलका निकाल के इस तरह से हमें रेडी करके ले सकते हैं। और एक टीस्पून जितना तेल जाएगा, वन फोर्थ टीस्पून मैंने हींग ली है और आधी टीस्पून मैंने आमचूर पाउडर लिया है, एक टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, वन फोर्थ टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है, वन फोर्थ टीस्पून मैंने काला नमक यानी कि संचर पाउडर लिया है, आधी टीस्पून मैंने ब्लैक पेपर पाउडर, एक टेबलस्पून मैंने पीसी हुई चीनी ली है और वन फोर्थ टीस्पून मैंने धनिया जीरा पाउडर लिया है। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, बाद में हम इसमें हींग डाल देंगे। हींग डाल देंगे। हींग डालने के बाद हम इसमें ये जो सींग है वो डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और एक से दो मिनट तक हम इसे स्लो फ्लेम पे अच्छे से भुनेंगे, जिससे जो सींग में मॉइस्चर हो वो निकल जाए। एक से दो मिनट में इस तरह से भून लूँगी, जिससे जो तेल लिया है वो भी सींग पे अच्छे से चिपक जाए, जिससे मसाला भी अच्छे से इसके ऊपर चिपक जाएगा। तो दो मिनट तक मैं इस तरह से स्लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेती हूँ। दो मिनट हो चुके हैं तो हम इसमें जो बाकी के मसाले हैं वो डाल देंगे। तो सबसे पहले हम धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, आमचूर पाउडर, काला नमक, काला मरी का पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर, ये सब डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सिंग में ऑलरेडी नमक डाला हुआ होता है, इसलिए मैंने अभी नमक का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि काला नमक भी मैंने डाला है। और अगर आप जो सिंपल मूंगफली आती है, जो वो सादी मूंगफली, इससे आप मसाला सिंग बनाते हो तो आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हो। अभी लास्ट में हम पीसी हुई चीनी भी डाल देंगे। ये मैंने एक टेबलस्पून ली है।
अच्छे से हमें मिक्स कर देना है और एक मिनट तक हम इसे ऐसे ही भून लेंगे स्लो फ्लेम पे, जिससे सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। बहुत ही जल्दी से बन जाती है मसाला सिंग और हम इसे वैसे भी चाय के साथ खा सकते हैं। तो तैयार है हमारी मसाला सिंग, जो हम चाट में भी यूज़ कर सकते हैं और दाबेली में तो ये यूज़ होती ही है। तो मसाला सिंग बनाना बहुत ही आसान है तो आप आप घर पे ही बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है।